तो दोस्तों आप भी मेरी तरह CSC VLE और CSC संचालक, तो दोस्तों आप सभी को तो पता है जो कि CSC ने हमें जो कि हर बार एक जो कि नया नया सर्विस ला के देते ही रहते हैं, जिसकी माध्यम से दोस्तों हम जो कि अच्छा खासा पैसा कमा पाए। दोस्तों आज भी मैं आपको जो कि एक CSC का एक बड़ा सर्विस के बारे में बात करने वाला हूँ, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस बताने वाला हूँ, जिसके माध्यम से दोस्तों आप जो कि अच्छा खासा महीने में इनकम कर पाओगे। और दोस्तों ये जो बिजनेस है दोस्तों ये छोटा मोटा बिजनेस नहीं है, अच्छा बड़ा बिजनेस है, जिसमें कि आपको अच्छा खासा पैसा भी इन्वेस्ट करने के लिए पड़ेगा और वहां पर अच्छा खासा पैसा भी मतलब कमाई होने वाली है। और हाँ, आप लोग यार लाइक नहीं करते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो, प्लीज यार एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। भाई CSC ने जो कि ट्विटर अकाउंट पर एक जो कि पोस्ट डाला था, जहां पर कि लिखा था congratulation more than 3000 CSC Bal Vidyalaya open pan India. मतलब दोस्तों हमारा जो इंडिया में ऑल इंडिया में टोटल मिला जुला कर दोस्तों 3000 जो कि बाल विद्यालय खुल चुका है। और आप भी खोलना चाहते हो तो दोस्तों आप भी खोल सकते हो। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर फैसिलिटी बारे में बताऊंगा, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के बारे में बताऊंगा। तो यहाँ पर इंडिया में जितने भी स्टेट है सभी स्टेट में ये खुल चुकी है। तो यहाँ पर हमें कमाई कैसे होने वाली है, क्या फायदा है, सब कुछ मैं यहाँ पर डिटेल में बताऊंगा। और सबसे बढ़िया बात यह है कि दोस्तों आपके पास CSC आईडी ना है फिर भी आप जो कि ये विद्यालय खोल सकते हो, ये स्कूल खोल सकते हो, जो कि यूकेजी एलकेजी जो सेंटर होती है वो खोल सकते हो। और यहाँ से आपको तो पता ही होगा CSC का जो एजुकेशनल बिजनेस पर कितना क्या प्रॉफिट होती है ये सभी को पता है, जो भी इस बिजनेस में काम कर रही है। तो भाई आप भी इसमें एक बार पैसा इन्वेस्ट कर देते हो तो दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि कितना क्या पैसा मिलने वाली है। और एक बात दोस्तों, ये थोड़ा सा रूरल एरिया VLE के लिए थोड़ा सा दिक्कत या प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि भाई ये थोड़ा सा रूरल एरिया में नहीं चलेगा। जो भी अर्बन एरिया में, सिटी एरिया में जो VLE है उनके लिए तो बहुत बड़ा बिजनेस है और बहुत अच्छा बिजनेस है। इस बिजनेस के माध्यम से अच्छा खासा अर्निंग कर पाएंगे, मतलब कमीशन पैसा जो कहते हैं वो कमा पाएंगे। तो भाई यहाँ पर जो हमें ऑप्शन दिया गया है अप्लाई और VLE अप्लाई, इसका मतलब है दोस्तों जो VLE ना है, जिसके पास CSC आईडी नहीं भी है, वो भी इस सर्विस में काम कर सकता है, ये वाला स्कूल खोल सकता है। बस इसे क्या करना है, कुछ पैसा इन्वेस्ट करना है, तब जाके दोस्तों आपको यहाँ पर मतलब कुछ पैसा इन्वेस्ट करने का मतलब यह है कि आपको रजिस्ट्रेशन फीस देना है। और दूसरी बात यह है कि आपके पास कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए, जो कि मैं आगे बताने वाला हूँ। तो भाई मैं VLE हूँ तो मैं VLE ऑप्शन पर मैंने क्लिक कर दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, अपना जो भी आईडी पासवर्ड है आपको आईडी पासवर्ड डाल के कैप्चा वैप्चा जो कि फिल करके आपको सीधी सी बात है आगे के ऑप्शन में आपको मतलब निकल लेना है, साइन कर लेना है। उसका दोस्तों जो डैशबोर्ड है वो खोल के आ जाती है। जैसे कि यहाँ पर लिखा आया है स्कूल रजिस्ट्रेशन फॉर्म, यहाँ पर खुल के आ चुकी है। जिसके पास CSC आईडी है यहाँ पर लिख के आ जाएगा are you C S C yes लिख के आ गया है। Do you have a approve CSC academy, मतलब आपके पास पहले से CSC का एक एकेडमी है और अप्रूव है तो दोस्तों आपको यहाँ पर येस करना है और नहीं है तो आपको नो करना है। उसके बाद आपका नेम देना है, जेंडर फीमेल जो भी आपको सिलेक्ट करना है, आपका मोबाइल नंबर, आपका मेल आईडी, आपका टोटल कंप्लीट एड्रेस देना है। यहाँ पर लिखा गया है complete address, don't use any special character, मतलब आपको क्या यहीं पर कोई भी जो कैरेक्टर है आपको यूज नहीं करना है, बस आपको सीधे धाड़ी मतलब सीधे लाइन में लिख लेना है। उसके बाद आपका जो भी स्टेट है, जो भी डिस्ट्रिक्ट है, जो भी ब्लॉक है, आपका जो पिन कोड है, जो आधार कार्ड में जो आपका पिन कोड है वो आपको देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर existing school name if any, मतलब यहाँ पर आपका CSC Bal Vidyalaya ही रहेगा, आप कोई अदर नाम नहीं रख सकते हो। उसका दोस्तों यहाँ पर आपका जो कि स्कूल इस्टेब्लिश्ड ऑन है, यहाँ पर भी आप कुछ चेंज नहीं कर पाओगे। उसका दोस्तों school affiliated if yes mention board, यहाँ पर आपको जो कि आप मेंशन बोर्ड पर क्या लिखना चाहते हो, क्या मतलब कुछ बोलना चाहते हो वो बोर्ड पर जो कि लिख के आएगा वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों total area under school square foot, आपका जो स्कूल है कितना स्क्वायर फुट एरिया पर है वो आपको यहाँ पर लिख के बोलना पड़ेगा। उसका दोस्तों आपका जो कि school function up to which class, मतलब आपका new school, nursery, LKG, UKG, one से two net, third, fourth, fifth, six, seven जो भी है, जो कि यहाँ पर ट्वेल्थ तक है, जो भी आपका है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है, number of section in nursery कितना है वो आपको बोलना है, यहाँ पर लिख के बोलना है। Number of section in LKG, यहाँ पर number of section in LKG वो आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद जो जो भी यहाँ पर number of section UKG, LKG, nursery जो जो भी है आपको फुलफिल करके दोस्तों नीचे आना है। Existing expect per existing expected fees per month for nursery, मतलब आप नर्सरी का बच्चे का कितना फीस लेते हो एक महीने में वो आपको यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद आपको जो एलकेजी बच्चे का पर मंथ कितना जो कि फीस लेते हो वो आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद दोस्तों आपका यूकेजी का फिल करना है और आपका जो एवरेज मंथली सैलरी जो टीचर को आप दे रहे हो वो आपको यहाँ पर फिल करना है। उसका दोस्तों आपका जो नर्सरी क्लासरूम है उसका एक फोटो जो कि आपको वन एम बी का होना चाहिए वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। उसका दोस्तों केजी का आपको अपलोड करना है। उसका दोस्तों आपका जो प्ले ग्राउंड है, जो आपका स्कूल का बाहर का जो ग्राउंड है वो आपको एक फोटो निकाल के वहां पर आपको पेस्ट करना है, मतलब वहां पर अपलोड करना है। उसका दोस्तों आपका जो Front of school building photo, आपका जो फ्रंट साइड का जो आपका स्कूल बिल्डिंग है उससे आपको एक फोटो देना है। उसका दोस्तों आपका school video entry to exit maximum size 10 MB होना चाहिए आपको, जैसे कि आपका स्कूल अंदर जाने से बाहर निकलने तक जो कि एक, एक वीडियो बना के वहां पर अपलोड करना है। उसका दोस्तों यहाँ पर कुछ डिस्क्लेमर दिया गया है, आपको I agree पर टिक करना है और यहाँ पर आपको पे करना है। मैंने तो यहाँ पर आपको सिंपल प्रोसेस में बता दिया है, ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं है आपको ऑनलाइन पर अप्लाई करने के लिए। फिर भी दोस्तों आपको मैं आपको बता देता हूँ, आपको ऐसे अप्लाई नहीं करना है। पहले आपको स्कूल खोलना है या कुछ भी करना है CSC के साथ, तो दोस्तों आपको डीएम सर जो होती है अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में उनके साथ एक बार बात कर लेना है कि सर मुझे ये ये करना है, ये प्रोसेस करना है मुझे, तो मैं आगे क्या करूं। तो डीएम सर जो कि आपको अच्छे से गाइड करेंगे सब कुछ, क्योंकि भाई यहाँ पर पैसा पे करने के लिए पड़ती है और यहाँ पर जो कि ज़्यादा खर्चा होती है और यहाँ पर दोस्तों आपको जो कि अच्छे से ध्यान देने के लिए पड़ती है और आपको यहाँ पर अच्छा खासा पैसा भी मिलती है। थोड़ी बहुत मैं आपको एलिजिबिलिटी के बारे में बता देता हूँ, आपको पता नहीं है तो मैं यहाँ पर होम पर चला गया और यहाँ पर थोड़ा सा हम स्क्रॉल डाउन करते हैं डैशबोर्ड पर, तो दोस्तों हमें कुछ CSC Bal Vidyalaya का जो कि एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है, जो कि बेसिक रिक्वायरमेंट यहाँ पर देख सकते हो। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे चुका हूँ लिंक, मैं यहाँ पर पढ़ के आपको बताऊंगा तो दोस्तों ज़्यादा वीडियो लंबा हो सकती है, इसलिए आपको यहाँ पर रिकमेंडेशन जो भी दिया गया है आप यहाँ पर आके देख सकते हो कितना स्क्वायर फुट, कितना टैबलेट, कितना कंप्यूटर क्या लगने वाली है, सब कुछ यहाँ पर बता दिया गया है। तो भाई ये वाला स्कूल खोलते हो तो भाई अच्छा खासा कमाई तो होने ही वाली है। आप एक टीचर रख लेना है और थोड़ी बहुत पैसा आपके पास है तो दोस्तों यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हो। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो दोस्तों दबा के लाइक कीजिए। आप लाइक नहीं करते हो जरूर एक लाइक कर लेना और चैनल पे पहली बार आए तो दोस्तों वो लाल कलर का बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ अगले वीडियो में। आज के लिए टाटा एंड बाय बाय, जय हिंद।